नमस्कार दोस्तों, Bankers Point में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग इस क्लास के अंदर quadratic equation पढ़ने वाले हैं। आपके SBI Clerk 2022 जो आने वाला एग्जाम है, IBPS RRB PO Clerk 2022 में जो एग्जाम आने वाला है, उसके लिए ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। एकदम रियल एग्जाम लेवल के क्वेश्चंस के ऊपर हम काम करेंगे आज की इस क्लास में, और जो एग्जाम के प्रीवियस ईयर्स में आए हुए क्वेश्चन हैं वही हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन क्वेश्चंस को इस तरीके से मैंने अरेंज किया कि हर टाइप का कॉन्सेप्ट उसमें कवर हो जाएगा आपका। उसमें बड़े फैक्टर्स कैसे करने, ये समस्या आती है स्टूडेंट को वो हो जाएगी, साइन कन्वर्जन कैसे होता है, डायरेक्ट ट्रिक कैसे लिखते हैं, जैसे कुछ ट्रिक्स ऐसी होती हैं कि क्वेश्चन देखा और सीधा टिक कर दिया, फैक्टर्स की भी जरूरत नहीं है। अंडर रूट वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, उनको कैसे करना है, लीनियर इक्वेशन आ जाती है, उनको कैसे करना है, हर टाइप की चीज़ इसके अंदर कवर हो जाएगी आप लोगों की। और जो बेसिक कंसेप्ट है वो भी मैं पूरा पूरा इसमें कवर करने की कोशिश करूंगा। लेकिन ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों है इंपॉर्टेंट? अगर आप RRB PO Clerk का एग्जाम ले, SBI Clerk का ले, अगर आपके एग्जाम में टॉपिक आता है तो सीधा आएगा, तो सीधा सीधा फिर पाँच मार्क्स का जाएगा। और ये कुछ ही ऐसे टॉपिक्स होते हैं जहाँ बैंक एग्जाम में टाइम की बहुत वैल्यू होती है, जहाँ पे टाइम बचा सकते हैं ऐसे टॉपिक्स में हम। अगर आप सही अप्रोच सीख लेते हो, सही मेथोडोलॉजी सीख लेते हो, तो ये पाँच नंबर सिर्फ और सिर्फ दो मिनट में आ सकते हैं, एकदम गारंटी के साथ में, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ में। लेकिन आपकी मेथोडोलॉजी सही होनी चाहिए, आपका माइंड सेटअप ठीक होना चाहिए, और आपका जो करने का तरीका है ना वो एकदम क्लियर होना चाहिए आपके दिमाग के अंदर, ठीक है। तो स्पीड बूस्टर सीरीज में हम यही कोशिश करते हैं कि ऐसी चीज़ों को सिखाने का प्रयास करें जो बिल्कुल एग्जाम लेवल के ऊपर हो, और उसमें आप स्पीड कैसे बढ़ा सकते हो, उसकी सही अप्रोच क्या हो सकती है, वो सिखाने का मैं प्रयास करता हूँ और एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन करवाता हूँ। लेकिन अगर कोई स्टूडेंट ने कभी मेरे से quadratic equation पढ़ा ही नहीं अभी तक, तो उनको पता नहीं होगा कि मैंने एक मेथड निकाल रखा है जिसमें मैंने प्लस को बेईमान बोला है और माइनस को ईमानदार बोला है, वो एक जुगाड़ बनाया हुआ है, ठीक है ना। वो कुछ भी नहीं है, मैथमेटिक्स ही है वो, लेकिन किया क्या है उसके अंदर मैंने बस उसको बोल ऐसे दिया है कि आप भूलो नहीं बस उसको, ठीक है। तो वो थोड़ा सा दिमाग लगाए उसको इस तरीके से बना दिया गया है। तो वो कॉन्सेप्ट आप सीख लेना, क्योंकि मैं उसी से चीज़ों को, साइन कन्वर्जन को उसी से यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। दो चार चीज़ें मैं बताऊंगा इसके अंदर, वो आपको ध्यान में रखनी है। एक मेथड बताऊंगा पूरा, वो ध्यान में रखना है, सारा काम हो जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम स्पीड बूस्टर सीरीज में क्या करते हैं, एग्जाम में डायरेक्ट कैसे अटेम्प्ट करना है हमें क्वेश्चन को, उसके ऊपर बात करते हैं। बेसिक्स भी सीखते हैं हम साथ साथ में, कोशिश करते हैं। लेकिन अगर एकदम डीप से आपको सीखना है, एकदम शुरुआत से एकदम लाइन टू लाइन आपको सीखना है, तो मैं जो नए स्टूडेंट है, वैसे तो quadratic equation मिलियंस लोगों ने देख चुके हैं अपने चैनल के ऊपर, लेकिन मिलियंस में भी उस वीडियो पे मतलब आप ही लोगों ने देखा होगा, तो सारे स्टूडेंट लगभग देख चुके हैं उसके ऊपर। लेकिन फिर भी अगर कोई स्टूडेंट नया है जिसने नहीं देखा है, तो मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो की लिंक डलवा दूंगा quadratic equation, जिसमें मैंने पूरा कंसेप्ट पढ़ाया हुआ है। वहाँ से जाके आप पूरा कॉन्सेप्ट सीख सकते हैं quadratic equation का, बिल्कुल शुरू से लेकर लास्ट तक। और इस क्लास में मैं बेसिक्स वगैरह भी सारी चीज़ें डिस्कस करने का प्रयास करूँगा, लेकिन थोड़ा शॉर्ट में रखेंगे। सीधा एग्जाम में कैसे क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है उसके ऊपर हमारा ज़्यादा फोकस रहेगा। आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा।
SBI Clerk 2022 और IBPS RRB PO clerk 2022 के लिए मैंने मेरी टीम के साथ मिलकर कोर्स लॉन्च किया, लाइव बैच लॉन्च किया, जिसमें प्री प्लस मेंस में आपको quant, reasoning, general awareness, English, computer, Hindi सभी सब्जेक्ट आपको यहाँ पे पढ़ाए जाएंगे। इसके लिए आप लोगों को मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी हमारी Bankers Point 2.0 एप्लीकेशन आप लोग प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी जो हमने फ़ीस रखी है वो थ्री वन डबल नाइन रखी है, लेकिन ये three one double nine discounted fees है। तो इस फीस के ऊपर आपको कोर्स को अवेल करने के लिए एक कूपन कोड यूज़ करना पड़ेगा जो है बी पी सिक्सटी। तो कूपन कोड यूज़ करना जरूर नहीं भूलिएगा। एप्लीकेशन पे आपको हो सकता है कि इतनी फीस दिखाए, लेकिन जब आप कूपन कोड लगाएंगे तो फीस इतनी हो जाएगी थ्री वन डबल नाइन। और इसमें आप लोग कंप्लीट सिलेबस यहाँ पे पढ़ सकते हैं। इसके अलावा मैं जो आपके लिए hundred days journey to become a banker की एक सीरीज़ लेके आ रहा हूँ, जिसमें हम लोग बहुत सारी चीज़ें करने वाले। इसको मैं फोर्टीन्थ मई को रात आठ बजे Bankers Point के ऊपर लाइव लॉन्च करूँगा। ये भी जो सारी चीज़ें वो एप्लीकेशन के ऊपर आएंगी और ये सभी के लिए बिल्कुल फ्री हैं, ठीक है, सभी के लिए फ्री हैं। तो आप लोग मेरे साथ में फोर्टीन्थ मई को रात आठ बजे जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। थोड़ा सा आगे बढ़ूँ उससे पहले एक छोटा सा कॉन्सेप्ट यहाँ पे रिवाइज कराना चाहूँगा मैं आप लोगों को। एक क्वेश्चन का एग्जांपल ले लेता हूँ मैं क्वेश्चन में से ही, जिसमें मैं आपको पूरा समझा पाऊँ। एक मिनट रुकिए जरा, कोई भी इन्हीं क्वेश्चन में से एक एग्जांपल लूँगा, कोई भी जिसके फैक्टर करके मैं आपको दिखाऊंगा। हाँ चलो ये ले लेते हैं, ठीक है। जैसे मैं आपको सिर्फ एक अप्रोच बता रहा हूँ, पहले बस इस इक्वेशन पे ध्यान देंगे आप, क्वेश्चन वगैरह पे भी कुछ ध्यान मत दीजिए, बस इस इक्वेशन के ऊपर ध्यान देंगे आप लोग और कुछ नहीं करेंगे। आपको एग्जाम में क्या करना होता है, एक ऐसा क्वेश्चन दिया होता है और एक्स वाई में कंपेरिजन कराता है, तो आपको एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी होती है, बेसिकली कॉन्सेप्ट ये होता है, ठीक है। तो यहाँ मुझे इस इक्वेशन पे ध्यान देकर मुझे पता करना है कि वाई की वैल्यू निकालनी है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो ये स्क्वायर की टर्म होती है इसका जो मल्टीपल होता है और ये जो कांस्टेंट टर्म होती है, देखो एक तो स्क्वायर की टर्म होती है, एक लीनियर, एक सिर्फ वाई की टर्म होती है, एक कांस्टेंट टर्म। तो वाई स्क्वायर यानी कि या फिर एक्स स्क्वायर, जो भी स्क्वायर की टर्म होती है उसका मल्टीपल, और यहाँ पर जो आप लोगों का कांस्टेंट है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके आपको लिखना होता है यहाँ पे। जैसे इन दोनों को मल्टीप्लाई करके मैंने यहाँ पे लिख दिया थर्टी। अब आपको ये जो बीच में जो नंबर है ग्यारह, इसको इस हिसाब से तोड़ना है, यानी कि या प्लस या माइनस करना है कि मल्टीप्लाई करने के ऊपर तीस आ जाना चाहिए और प्लस माइनस करने पे ग्यारह ही रहना चाहिए। प्लस भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है। अब ध्यान रखना, अब देखो इसके फैक्टर में करूंगा तो यहाँ से क्या आएंगे, छः पंजो तीस होता ही है, सबको पता है। तो यहाँ मैं लिखूंगा छः, यहाँ मैं लिखूंगा पाँच। अब देखो अपना जो मेथड है उसमें आपको एक हैबिट डेवलप करनी है, डेवलप करनी है। एक तो होती है कुछ चीज़ों ध्यान में रखना, एक आदत ही बना लो, आदत बना ली तो गलत होगा ही नहीं। हमेशा एक आदत बना लो कि पहले जो नंबर लिखूंगा मैं वो बड़ा होगा, साइन में प्लस माइनस नहीं देखना है अभी, पहले जो मैं नंबर लिखूंगा वो हमेशा बड़ा होगा, बाद वाला छोटा होगा। बस प्लस माइनस नहीं देखना है, बस नंबर देखना है कि कितना है। तो यहाँ पे छः बड़ा, मैंने मेरे फैक्टर क्या थे तीस के छः और पाँच, क्योंकि छः और पाँच को जोड़ने पे ग्यारह आ रहा है, छः पंजे तीस, ठीक है। अब ये जो छः और पाँच है इसमें मैं पहले कौन सा नंबर लिखूंगा, पहले हमेशा हमेशा मैं बड़ा नंबर लिखूंगा, इसकी हैबिट बना लेनी है भाई, इसका लॉजिक है एक, बस आप तो इतना ध्यान में रखो, हैबिट बना लेनी है बस, आपके अपने आप क्वेश्चन के मार्क्स आ जाएंगे।
अब आपको क्या करना होता है, ये जो भी फैक्टर्स आते हैं, जो भी यहाँ पे आते हैं, इसमें इस वाई स्क्वायर का जो मल्टीपल होता है उसका भाग देना होता है दो दो, ये हो गया यहाँ तक, ये तो वैल्यू हो गई इसकी। अब बात करते हैं इसके साइन की, ठीक है, ये तीन आ जाएगा और ये दो पॉइंट पाँच आ जाएगा, ठीक है। अब साइन में हमेशा क्या करते हैं, ध्यान दीजिएगा, साइन में हमेशा पहले वाला ये जो नंबर है, जो बड़ा नंबर है, हमेशा हम बड़ा नंबर ही पहले लिखते हैं, ठीक है। ये बड़ा नंबर जो आता है उसको पहले लिखना है, हैबिट बना लो इसी, बस ये मत ध्यान में रखना कि बड़े के पहले ये लगाना है साइन, नहीं नहीं कुछ नहीं करना है, आपको पहले बड़ा नंबर लिखना है, ये हैबिट बनानी है बस, हैबिट, ठीक है। अब आपको सोचना है यहाँ पे दो साइन, इसके हिसाब से इन दोनों नंबर के साइन आएंगे। पहला साइन जो भी होगा यहाँ पे उसको चेंज करके यहाँ पे लिख दो, तो प्लस था माइनस कर दिया, माइनस होता तो प्लस कर देता। हमेशा पहला साइन पहले नंबर के पहले चेंज करके लिख दो। अब बात करते हैं दूसरे साइन की। अब मैंने दूसरे साइन के लिए क्या बोला, प्लस को मैंने बोल दिया भाई साहब बेईमान, कि प्लस बेईमान होता है, ठीक है जी, और माइनस को मैंने क्या बोल दिया, ईमानदार। वैसे ये कॉन्सेप्ट मैंने पढ़ाया हुआ है बेसिक वाले में डिटेल में, लेकिन थोड़ा सा रिवाइज करा देता हूँ, ठीक है, जो नए स्टूडेंट है उनको समझने में थोड़ी सी आसानी हो जाएगी। प्लस को मैंने बेईमान बोला, फिर क्वेश्चन करेंगे फटाफट एग्जाम की तरह, दो तीन मिनट के अंदर इस कॉन्सेप्ट को कंप्लीट कर देता हूँ। प्लस को बेईमान बोल दिया, प्लस को बेईमान क्यों बोला मैंने? देखो एक छोटी सी बात, जो बेईमान इंसान होता है, ठीक है, उसकी क्या वो बेईमानी करता है, बेईमानी करेगा तो कुछ न कुछ ज़्यादा ही धोखाधड़ी से ज़्यादा ही कमा लेता है इंसान, ठीक है ना। हालांकि वो चीज़ काम में नहीं आती है, धोखाधड़ी की हुई चीज़ कभी भी काम में नहीं आती है, ठीक है। लेकिन आज की दुनिया में जो बेईमानी बिल्कुल भरे हुए हैं ना, सबसे ज़्यादा प्लस उन्हीं की लाइफ में हो रहा है पैसों के मामले में, कि मतलब जैसे आप देखो जितने भ्रष्ट लोग हैं सबके सब अमीर हैं, ठीक है ना। तो जबकि वो चीज़ें उनके काम में नहीं आती है ज़्यादा, आपको वैसा नहीं करना है, बस मैं समझाने की बात कर रहा हूँ। आज की दुनिया में जैसे कोई भ्रष्ट अफसर है तो वो तो घूस खाएगा, भ्रष्टाचार करेगा, ठीक है, तो उसकी प्रॉपर्टी तो बढ़ती जाएगी। कोई ईमानदार अफसर है मान लो, तो वो तो सरकार की सैलरी पे रहेगा, सरकार की सैलरी से क्या हो सकता है, तो सरकार की सैलरी से माइनस ही जा सकता है, प्लस नहीं हो सकता, ठीक है। सिंपल सा ऐसे ही एग्जाम्पल बता रहा हूँ, ठीक है, उसके कंपेरिजन में। तो बेईमान प्लस को बोला है तो बेईमान वाले प्लस होते जाते हैं, माइनस वाले ईमानदार होते हैं। तो मैंने एक ऐसे ही एक एग्जाम्पल सेट किया है आप लोगों के लिए, थोड़ा ध्यान में रहे। अब मैंने मेरे को क्या करना है, पहला साइन तो हमेशा चेंज होकर यहाँ आ जाएगा। अब देखना दूसरा साइन ये जो होता है ना, ये इसके साथ क्या करना है, ये हमेशा बोलेगा पीछे देखो पीछे देखो भाई, एक शॉर्ट वीडियो आता है कई बार कहीं पे, पीछे देखो पीछे देखो, खूब वायरल हुआ था, तो वही उसी से ध्यान रखना है। दूसरा साइन बोलेगा पीछे देखूंगा मैं पहले, दूसरे साइन के पीछे अगर बेईमान हुआ तब तो ये खुद को बदल लेगा। खुद को बदलने का मतलब ये प्लस पीछे देखेगा, ये खुद ही बेईमान ईमानदार इससे कोई मतलब नहीं है, ये अपने पीछे देखेगा, पीछे अगर इसको बेईमान मिल गया तो ये खुद को चेंज कर लेगा, तो ये प्लस क्या हो जाएगा यहाँ पे, माइनस हो जाएगा। अगर ये पीछे ईमानदार को देखता तो ये क्या रह जाता, एजीटीजी रह जाता। क्या रह जाता ये, एजीटीजी रह जाता। तो ये दोनों वैल्यू यहाँ पे आ गई।
तो वैल्यू निकालना सीख गए होंगे आप लोग, साइन कन्वर्जन सीख गए होंगे। कैसे होता है, पहला साइन पहले नंबर के पहले चेंज होके आ जाता है, कुछ भी हो चाहे सोचना ही नहीं है। दूसरे साइन के लिए ये वाला साइन अपने पीछे देखता है, अगर बेईमान होगा तो खुद को बदल लेगा, ईमानदार होगा तो एज it is आ जाएगा। देखो बेईमान होगा तो बदल क्यों लेगा, एक लॉजिक सी बात सोचो, आपका कोई दोस्त है, बड़ा बेईमान इंसान है, पैसे ले जाता है कभी वापस ही नहीं देता, वो आपके पास आया, आपको बोलेगा यार मेरे को पाँच सौ रुपये दे दे, हज़ार रुपये दे दे, दो हज़ार दे दे, जितने भी उस, वो आपसे कुछ पैसे मांग लेता है, ठीक है। अब आपको पता है ये बेईमान है, नहीं देगा, तो आपके पास होंगे तो भी आप पलट जाओगे, बदल जाओगे आप, नहीं है यार आज तो है ही नहीं, मेरे को खुद को ज़रूरत है, आप ऐसे बोलोगे, ठीक है। तो बेईमान को देख के कोई भी इंसान पलट जाता है, ठीक है। तो ऐसे मतलब एग्जाम्पल के तौर पे, तो वैसे ही याद रखो, बेईमान को देख के पलट जाना है। तो ये साइन कन्वर्जन हो गया। अब जैसे जैसे दूसरा ये जो एग्जाम्पल है पहला वाला एक्स वाला, इसको देखते हैं हम, इसमें कैसे करेंगे, अभी कंपैरिजन करना, आंसर कैसे निकलेगा उसके ऊपर बात करेंगे, अभी सिर्फ हम सीख रहे हैं कि भाई फैक्टर्स कैसे निकालते हैं, ठीक है। अब मैंने दो को बीस से मल्टीप्लाई किया, कितना आया, चालीस आया, ठीक है। इस तीन को इस हिसाब से तोड़ना है, या फिर प्लस माइनस होने के बाद तीन आना चाहिए, ऐसे दो नंबर होने चाहिए। तो देखो आठों पंजो चालीस होता है और उनको माइनस करूंगा तो मैं क्या आ जाएगा, तीन ही आएगा, ठीक है। तो आठ और पाँच फैक्टर हो गए, इसके पहले बड़ा फैक्टर लिखना है, हमें आदत बना लेनी है। फिर इसमें दो का भाग दे दूंगा मैं, तो यहाँ चार और दो पॉइंट पाँच, ऐसे दो वैल्यू आ गई। अब इसका साइन कन्वर्जन कैसे होगा वो सीखना है हमें। पहला साइन हमेशा चेंज होके पहले वाले नंबर से पहले आ जाएगा, ये आ गया प्लस। दूसरा साइन अपने पीछे देखेगा और ये देखेगा कि कौन बैठा हुआ है, तो इसके पीछे कौन बैठा हुआ है, माइनस, यानी कि ईमानदार। ईमानदार को देखेगा तो खुद ऐसा का ऐसा ही रह जाएगा, यानी कि माइनस था माइनस ही रह जाएगा, चेंज नहीं होगा, ठीक है। तो माइनस हो जाएगा, तो एक प्लस एक माइनस। तो हमेशा क्या ध्यान रखना है, दूसरे वाला साइन खुद प्लस माइनस है, इससे कोई मतलब नहीं है, वो पीछे देखेगा और पीछे देखने के बाद में उसे पता लगा कि बेईमान है तो चेंज कर देगा खुद को, ईमानदार है तो खुद को एज it is रख लेगा। तो ये इसका, अब इसको कंपेयर करना सिखाऊंगा मैं, इसको भूल जाइए आप एक बार के लिए, बस ये सीख लिया आप लोगों ने। अब एक छोटी सी बात और ध्यान रख करिएगा, देखो यहाँ पे मैंने जो फैक्टर किए थे, यहाँ पे मैंने जो फैक्टर किए थे छः और पाँच, छः और पाँच को जोड़ने पे ग्यारह आ रहा था, छः और पाँच को जोड़ने पे क्या आ रहा था, ग्यारह आ रहा था। यहाँ आठ और ग्यारह का मतलब ये वाला ग्यारह, इलेवन का मतलब, यहाँ आठ और पांच को माइनस करने पे तीन आ रहा था, यानी कि ये तीन। इस ये कैसे पता लगता है कब माइनस होगा कब प्लस होगा, लेकिन कई बार क्या होता है ऐसे हो जाता है, जैसे तीन और दो को गुणा करोगे तो छः आ जाएगा और प्लस करोगे तो पाँच आ जाएगा, और छः और एक को गुणा करोगे तो छः आ जाएगा और माइनस करोगे तो पाँच आ जाएगा, प्लस करोगे या माइनस करोगे तो पाँच आ जाएगा, ठीक है। गुणा करोगे तो ये आएगा, ये प्लस करोगे तो पाँच आएगा, और गुणा करोगे तो छः आ जाएगा। अब इस बार मान लो छः के आपको फैक्टर करने तो आप तीन और दो करोगे या छः और एक करोगे, क्या करोगे आप?
ठीक है, तो ये तो यहाँ पे कन्फ्यूजन की स्थिति हो जाएगी कि जोड़ने वाला ले, कई कई बार ये होता है ऐसा। तो आप एक छोटी सी बात ध्यान में रख लो, अगर यहाँ पे प्लस है, दूसरा वाला साइन यहाँ पे प्लस दिया हुआ है, तो ये मान लो इसके फैक्टर यही टूटेगा, वो ये नंबर ही टूटेगा आपस में और जोड़ने पे ग्यारह बनेगा। तो जैसे यहाँ प्लस हुआ तो ये नंबर ही टूटेगा आपस में, ये खुद ही टूटेगा दो हिस्सों के अंदर, ग्यारह दो हिस्सों में टूटा, छः और पाँच, और प्लस होके ये ग्यारह बनेगा। अगर यहाँ पे माइनस है तो ये मान लो कि ये वाला नंबर है ना, इसमें कोई दो नए ही नंबर आएंगे और उनका माइनस ये बनेगा। जैसे अगर यहाँ माइनस था तो यहाँ पे आठ और पाँच दो नए ही नंबर है, ये खुद नहीं टूटा, लेकिन इनका माइनस करने पे तीन आएगा। यानी कि अगर यहाँ प्लस है तो प्लस करने पे ग्यारह आना चाहिए फैक्टर्स के, अगर यहाँ माइनस है तो माइनस करने पे तीन आना चाहिए। छोटी सी बात है, कभी कभी यूज में आती है, बाकी इसका कोई इतना ज़्यादा रोल है नहीं, ठीक है। इसके बाद में कंपेयर करना होता है हम लोगों को, ठीक है। वैल्यू निकालनी, वैल्यू निकालने के बाद में आंसर में क्या कमेंट करना है, बड़ा है छोटा ये कमेंट करना है। तो कंपेरिजन बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, कंपेरिजन ध्यान से समझ लीजिएगा। कंपेरिजन उसके बाद में क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। कंपेरिजन में आपको जैसे ये दो नंबर है, ये वैल्यू किसकी थी भाई, ये वैल्यू वाई की थी और ये वैल्यू एक्स की थी, ऐसे निकाला ना। अब देखो एक्स की हर वैल्यू को वाई से कंपेयर करना है। ये प्लस चार है, ये प्लस चार है, ये माइनस तीन से क्या है, बड़ा है, तो ऐसे लिख लीजिएगा माइनस तीन से बड़ा है, ठीक है। अब ये प्लस चार माइनस दो पॉइंट पाँच से भी बड़ा है, तो इस प्लस चार को इन दोनों से कंपेयर कर लिया। अब इस माइनस दो पॉइंट पाँच को माइनस तीन से कंपेयर करेंगे। ये माइनस दो पॉइंट पाँच बताओ माइनस तीन से बड़ा है या छोटा है, बड़ा ही है, माइनस वाली छोटी जो वैल्यू होती है वही बड़ी होती है। और ये माइनस दो पॉइंट पाँच इस माइनस दो पॉइंट पाँच के क्या है, बराबर है, यानी कि x is greater than equal to y। Comparison ऐसे करना है, इस नंबर को पहले इन दोनों नंबर से, इस नंबर को फिर इन दोनों नंबर से, उसके आधार पर निकालना है हमें। तो कंपेरिजन हम आगे धीरे धीरे सीख जाएंगे। उम्मीद करता हूँ बेईमान ईमानदार कॉन्सेप्ट भी आपका पूरा रिवाइज हो चुका है, और इसके अलावा आप लोगों का जो कॉन्सेप्ट की जो बातें थी वो मैंने पूरी एक ओवरव्यू अच्छे से टाइम आपको दे दिया है। अब हम क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे और फटाफट क्वेश्चन निकालेंगे। सबसे पहले इसे डायरेक्शन दिया होगा कि दो समीकरण दिए गए हैं, आपको कंपेयर करना है एक्स वाई को, ये बातें लिखी होंगी। हमें सिंपल से क्वेश्चन को सोल्व करना है और इनमें से आंसर टिक करना है। चलो अब previous year question start करते हैं। चलो फटाफट देखेंगे भाई यहाँ पे किसके फैक्टर करने हैं। यहाँ पे देखो एक्स स्क्वायर का कोई नहीं है मल्टीपल, कोई नहीं है मल्टीपल, अरे रुक जा भाई, हाँ कोई नहीं है मल्टीपल, तो एक गुणा पैंतीस, तो किसके फैक्टर होंगे, पैंतीस के फैक्टर होंगे। तो एक्स की बात करूंगा तो पैंतीस के फैक्टर होंगे, किसके हिसाब से, दो के हिसाब से, तो सातों पंजे पैंतीस होता है। पहले बड़ा नंबर लिखूंगा फिर छोटा नंबर लिखूंगा। भाग देखो किसी का देना नहीं है क्योंकि यहाँ पे कोई नंबर ही नहीं है। साइन कन्वर्जन कर लो, पहला साइन हमेशा चेंज होके यहाँ आ जाएगा, तो कितना हो जाएगा माइनस। ये माइनस अपने पीछे देखेगा, बेईमान बैठा हुआ है तो खुद को बदल के क्या कर देगा, ये प्लस कर देगा, बात खत्म। ये आ गया इसका। पंद्रह को छप्पन को आपको तोड़ना है, किसके हिसाब से, पंद्रह के हिसाब से, आठ सात छप्पन। ये तो छोटे छोटे फैक्टर हैं, दिक्कत नहीं आएगी, बड़े फैक्टर में जहाँ दिक्कत आएगी मैं बताऊंगा कैसे करना है। तो आठ सात छप्पन, ठीक है, साइन कन्वर्जन करना है, पहला साइन हमेशा चेंज होके पहले नंबर के आ जाएगा, पहले बड़ा नंबर ही लिखना है हमेशा, ध्यान रखना, देखो मैं वही कर रहा हूँ। और जो दूसरा साइन है वो अपने पीछे देखेगा, कौन बैठा है भाई, ये बेईमान बैठा हुआ है, इसलिए खुद को क्या कर लेगा, चेंज कर लेगा, तो प्लस अपने को आपको चेंज करके माइनस कर लेगा। ये आपके यहाँ पे क्या आ गए, फैक्टर्स आ गए। अब कंपेरिजन देखना ध्यान से, ये माइनस सात माइनस आठ से क्या है, बड़ा है, यही माइनस सात माइनस सात से क्या है, बराबर है। ये प्लस पाँच माइनस आठ से भी बड़ा है, प्लस पाँच माइनस सात से भी बड़ा है, तो सवेरे कंपेयर हो गए। इसको इन दोनों से किया, फिर इसको इन दोनों से किया, तो ये ऊपर वाला एक्स है, तो क्या आ रहा है, x greater than equal to y, x बड़ा बराबर आ रहा है, तो x greater than equal to y. Next question फटाफट देखो, एग्जाम में से सॉल्व करना है। अब देखो कई बार ऐसे उल्टी सीधी चीज़ें करके छोड़ देता है एग्जामिनर, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, आप लोगों को दिमाग लगाना होता है, अपने आप पेपर पे नहीं लिखना होता है। आपको पता है कि इस इक्वेशन में इधर माइनस एट्टी दिया हुआ है, ठीक है, तो इसका मतलब इस ये माइनस का एट्टी इधर आएगा तभी तो बराबर में जीरो बनेगा। तो अगर इसको मुझे बराबर में जीरो बनाना है, दिमाग में करना है, तो यहाँ पे ये माइनस अस्सी इधर आके प्लस अस्सी होगा, तो माइनस तिरासी प्लस अस्सी यानी कि इधर पे माइनस तीन ही बचेगा बस, तो माइनस तीन, तो ये इक्वेशन बनेगी seventeen x square minus fourteen x minus तीन, यानी कि इसको देखो मैं ऐसे रब कर देता हूँ, ये लो माइनस तीन इज इक्वल टू जीरो, ये इक्वेशन बनी है। इसको बस दिमाग में बस लिखने का तरीका अलग है, ठीक है। यहाँ आपको एक बात पता होगी, यहाँ आपको एक बात पता होगी कि वाई स्क्वायर ये दोनों भी माइनस हो जाएंगे, माइनस टू वाई माइनस पैंतीस, ये इधर आएगा बराबर जीरो। यही तो quadratic equation से बनेगी, बस आपको दिमाग में सोच लेना है इधर आ गई, और कुछ भी नहीं था इस क्वेश्चन के अंदर। अब देखो इस क्वेश्चन में एक तो हम फैक्टर निकालने लग जाएंगे, कुछ स्टूडेंट फैक्टर्स निकालने लग जाएंगे। एक छोटी सी बात बता देता हूँ यहाँ पे मैं, देखो जब भी आपकी कोई एक ऐसी इक्वेशन होती है a x square plus b x minus c is equal to zero, मैंने ऐसी ही जनरल इक्वेशन लिखी है, ठीक है। एक इक्वेशन मान लो ये हो गई a x square minus b x minus c c, ऐसी दो ही इक्वेशन बनती हैं जिसमें कांस्टेंट टर्म माइनस होता है। इसके अलावा बनती है बताओ कोई इक्वेशन जिसमें कांस्टेंट टर्म माइनस हो जाए? नहीं, कांस्टेंट टर्म माइनस हो तो दोनों जगह माइनस रख लिया, एक बार यहाँ प्लस कर दिया, एक बार माइनस कर दिया, दो ही इक्वेशन बन सकती है। तो ऐसी सिर्फ दो ही इक्वेशन बन सकती है इसमें कांस्टेंट टर्म माइनस। इसमें साइन कन्वर्जन करो आप कोई भी, तो ये प्लस चेंज होकर माइनस बन जाएगा, और ये माइनस अपने पीछे देखेगा कि बेईमान बैठा है तो खुद को चेंज करके प्लस कर लेगा, तो एक फैक्टर प्लस आएगा एक माइनस आएगा। यहाँ देखेंगे भाई फैक्टर्स, ये माइनस खुद को चेंज करके क्या कर लेगा, प्लस कर लेगा। ये माइनस अपने पीछे देखेगा, ईमानदार बैठा हुआ है तो ये खुद को चेंज नहीं करेगा, as it is plus minus रख लेगा। अब मुझे एक बात का पता है कि एक फैक्टर इसमें प्लस आना है एक माइनस आना है, क्या आएगा मुझे नहीं पता। अब देखो एक चीज देखना, ये वाला जो माइनस होगा ये इस प्लस से तो क्या होगा, छोटा होगा, ठीक है, छोटा होगा पक्का ही। और ये वाला प्लस जो है इस माइनस से हमेशा बड़ा होगा, चाहे वैल्यू कुछ भी हो, कुछ भी हो एक्स वाई जेड, भाई ये माइनस इस प्लस से तो छोटा ही होगा और ये प्लस इस माइनस से बड़ा ही होगा। तो एक्स और वाई में छोटे और बड़े का दोनों का रिलेशन आ जाता है, तब हम क्या आंसर करते हैं, C and D can not be determined. भाई एक्स और वाई के बीच में मेरा रिलेशन निकल के आ जाए कि भाई एक वैल्यू बड़ी आ रही है, एक छोटी आ रही है, तो मैं क्या बोलूंगा, बड़ा है छोटा क्या बोलूंगा, कुछ नहीं, कि रिलेशन डिफाइन ही नहीं हो सकता, मुझे नहीं पता क्या है। तो सीधी सी बात है, जब अगर कांस्टेंट टर्म माइनस आएगी तो एक फैक्टर प्लस आएगा एक माइनस आएगा, तो एक फैक्टर एक से बड़ा होगा, दूसरा फैक्टर दूसरे से छोटा होगा, यानी प्लस माइनस दो, ग्रेटर देन लेस देन दोनों साइन आएंगे तो सी एंड डी आंसर हो जाएगा, कैन not be determined. तो ऐसे केस में हम क्या करेंगे, जैसे ही मैंने क्वेश्चन को देखा कि कांस्टेंट टर्म माइनस आ रही है, मैं ना तो फैक्टर निकालूंगा, कुछ नहीं करूंगा, सीधा सीधा ये वाला आंसर टिक कर दूंगा, no relation can be established. अब ये क्वेश्चन आपके सामने एग्जाम में ऐसे आया था। अब एक स्टूडेंट ऐसा होगा जो इस चीज़ पे ध्यान नहीं देगा, ये चीज़ बहुत ही ध्यान देने वाली चीज़ है। इसको एग्जाम में क्या है कि हम घर पे तो ट्रिक सीख जाते हैं, एग्जाम में अप्लाई नहीं कर पाते, तो इसको मॉक टेस्ट बार बार अप्लाई करो, कहीं भूल जाते हो अपने दिमाग में लिखो कि हाँ ये मेरे को ऐसा ही ध्यान रखना है, अगर एक आधा क्वेश्चन ऐसा आ जाता है तो ठीक है। जैसे SBI Clerk में आया हुआ क्वेश्चन है, अब ये क्वेश्चन देख के एक स्टूडेंट तो करेगा यार ये माइनस अस्सी दे दिया, इधर इधर दे दिया, बहुत टाइम लग रहा है, वो इक्वेशन भी लिखेगा इसमें, पेपर पे लिखेगा सत्रह एक्स स्क्वायर माइनस फोर्टीन, फिर अस्सी को इधर लाएगा माइनस का, कितना टाइम खराब कर देगा, कोई मतलब नहीं है। एक स्टूडेंट ऐसा होगा जो ये सोचेगा कि ये माइनस अस्सी इधर आएगा, दिमाग में सोचेगा ये माइनस तीन बचेगा इधर, ये पैंतीस तो इधर आएगा तो ये तो माइनस होना ही है, तो कांस्टेंट टर्म दोनों ही माइनस माइनस हो गई, हो गई कि नहीं हो गई, क्योंकि भाई ये पैंतीस इधर आएगा तो माइनस पैंतीस बनेगा कि नहीं बनेगा, कांस्टेंट टर्म दोनों ही माइनस माइनस होगी, तो सीधा ये टिक कर देगा, एक सेकंड भी नहीं लगाएगा, ठीक है। तो यही करना है आपको भी एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आ जाइएगा फटाफट, देखो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन में देखते हैं भाई किसके फैक्टर करने पड़ेंगे, इसमें दस के फैक्टर करने पड़ेंगे, सात के हिसाब से तो क्या होंगे पाँच और दो, साइन देख लो भाई, अब तो साइन फटाफट होने चाहिए, माइनस चेंज होके प्लस आ गया, प्लस ने पीछे देखा माइनस ईमानदार था तो खुद को एज it is रख लिया, बात खत्म हो गई। इधर मुझे किसके फैक्टर करने हैं, देखो कुछ फैक्टर्स बहुत ईजी आएंगे एग्जाम में, पांच क्वेश्चन का सेट आएगा तो एक दो थोड़ा सा डिफिकल्ट आएंगे, बाकी सारे ईजी आएंगे, जैसे ये कितना ईजी है, ठीक है। यहाँ पे माइनस दो है तो क्या बन सकता है, यहाँ पे फैक्टर्स क्या बन सकते हैं, मल्टीप्लाई करने पे तीन और प्लस माइनस करने पे दो, तो तीन और एक बनेंगे, तीन और एक को माइनस करूंगा दो बन जाएगा, गुणा करूंगा तीन आ जाएगा, ठीक है। साइन कन्वर्जन क्या करूंगा, माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे प्लस हो जाएगा, माइनस पीछे देखेगा कौन बैठा हुआ है, ईमानदार बैठा हुआ है, खुद को एज it is रख लेगा। अब इसको कंपेयर कर दूंगा मैं, कंपेयर करूंगा तो कैसे करूंगा भाई, ये प्लस का पाँच है वो प्लस तीन से क्या है बड़ा है, ठीक है। ये प्लस का पाँच माइनस एक से भी क्या है बड़ा है, तो लिखा हुआ है साइन। ये प्लस का दो प्लस तीन से क्या है छोटा है, बड़ा और छोटा दोनों साइन आते ही कौन सा आंसर टिक कर देंगे, relation can not be established, ठीक है। क्या लिख देंगे, relation can not be establish.
नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ देखें भाई थोड़े से क्या लग रहे हैं, बड़े लग रहे हैं फैक्टर। सर 143 को कैसे डिवाइड करूंगा, 210 को कैसे डिवाइड करूंगा, SBI PO का क्वेश्चन है, थोड़े से ट्रिकी दे दिए। यहाँ पे मुझे 143 का फैक्टर करना है 24 के हिसाब से। अब डायरेक्ट तो दिमाग में आएगा नहीं, किसी किसी को आ भी सकता है, नहीं भी आए। तो यहाँ पे अगर मान लो आपके डायरेक्ट दिमाग में नहीं आ रहा है, किसी किसी को डायरेक्ट फैक्टर निकल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, निकालो। लेकिन अगर किसी का नहीं निकल रहा है डायरेक्ट तो आपको क्या करना है मैं बता देता हूँ। इस 143 को तोड़ के लिख दो आप, उसमें एक प्राइम नंबर लिखो। तो आपको एक बात पता लग रही है, इसमें 11 का डिवाइड तो जाएगा 143 में, 11 कम 11, 11 3 33, तो 11 से तो मल्टीप्लाई ये होना है होना है। 11 गुणा, ठीक है, 11 का भाग दिया इसमें तो 11 कम 11, 11 3 33, तो 11 गुणा 13 बन रहा है, बन रहा है। तो फैक्टर भी आपको समझ में आ गए होंगे, एक 11 और 13 क्या होते हैं 24, तो 13 11 लिख दूंगा यहाँ पे, बस बात खत्म। इसमें किसी चीज़ का भाग देने की कोशिश करनी है आपको, किसका जाएगा इसमें आपको पता है 13 और 11 का जा सकता है, 13 की तो टेबल में भी आता है, ये 13 की टेबल में आता है तो पता लग ही जाएगा, ठीक है। चलो समझ में आ गई होगी बात, 13 और 11 हो गए बस फैक्टर्स। साइन दोनों के प्लस प्लस आएंगे, बार बार मैं साइन कन्वर्जन नहीं बताऊंगा यहाँ पे क्योंकि एक बार समझा चुका हूँ, अब आप खुद ही दिमाग में सोचना सर कैसे साइन लिख रहे हैं। यहाँ पे 210 को डिवाइड करना था 29 के हिसाब से। अब पता चला सर 210 कैसे करूँगा, तो एक, एक प्राइम नंबर लोगे जिसमें किसी का भाग नहीं जाता, तो इसमें देखो 7 का भाग तो जाएगा जाएगा 7 गुणा 30 होगा ये, 7 गुणा 30 होगा तो 30 को भी तोड़ दो 3, फिर बचा 10, फिर उसको तोड़ दो 5 2 में, ऐसे जितना तोड़ सकते हो तोड़ दो छोटे छोटे नंबर्स के अंदर, ठीक है। तोड़ दिया इसको मैंने मेरे दिमाग में, भाई पहले मैंने 7 गुणा 30 सोचा, 30 को मैंने 30 में से एक प्राइम नंबर क्या निकल सकता है 3, फिर 5 और 2। अब इनको आपस में गुणा करके देखो कुछ बैठ रहा है क्या, ठीक है। तो मैंने देखा 21 और 10 नहीं बैठा, 31 बैठ रहा है। फिर मैंने देखा 15 और 14 बैठ गया, दो दो को गुणा करके देखो, 2 का 3 का ऐसे सेट बना के देखो, तो 15 और 14 जोड़ने पे क्या हो रहा है 29 हो रहा है, तो गुणा करने पे तो 210 ही आएगा क्योंकि हमने पहले से गुणा सेट कर रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो 210 का आपका फैक्टर होगा वो होगा 15 एंड 14, ऐसे निकाल सकते हो अगर किसी का नहीं निकलने आ रहा है। वैसे 15 और 14 बहुत ही कॉमन सा नंबर है, सबको पता होगा, याद हो जाती है चीज़ें प्रैक्टिस के बाद में, ठीक है। साइन कन्वर्जन करेंगे तो दोनों ही प्लस प्लस आने हैं क्योंकि देखो ऊपर नीचे दोनों में साइन बराबर हैं, तो बार बार में साइन कन्वर्जन करने की जरूरत नहीं है। कर लो कंपेयर, मुझे तो सीधा सीधा दिख रहा है कि ये वाई बड़ा है नीचे वाले, 15 और 14 13 11 दोनों से ही बड़े हैं। अब सीधा दिमाग में करना सीखो, ठीक है। एग्जाम में ये थोड़ी देखूंगा कि बार बार में 13 इससे ये, ये तो मैंने सिखाने के लिए बता दिया। अब तो मुझे दिख रहा है ये 15 14 13 13 11, तो ये बड़ा है, तो वाई ग्रेटर है एक्स से। नेक्स्ट चलते हैं, चलिएगा भाई यहाँ पे भी देखते हैं भाई कैसे 117 के करना है। इसका तो कर ही लोगे भाई फैक्टर 117 का, ठीक है, 117 का जो ये 22 है, 117 का फैक्टर करना है 22 के हिसाब से। अब देखो फिर भी किसी को नहीं समझ में आ रहा है कि भाई कैसे होगा, ठीक है, तो मतलब टेबल्स अगर आपको याद नहीं होगी तो ये दिक्कत होगी, टेबल याद होगी। आपको पता है 13 की टेबल में ये आता है, इसको तोड़ना ही तो है 117 को, तो 13 नहीं में कितना होता है, 117 होता है, ठीक है, तो 13 और 9 22 भी होता है, तो वही होगा, ठीक है। साइन कन्वर्जन करेंगे तो क्या आएगा, माइनस माइनस आएगा दोनों जगह पे, ये प्लस चेंज होके आ जाएगा, ये प्लस पीछे देखेगा भाई माने तो चेंज होगा माइनस आ जाएगा, दोनों जगह माइनस माइनस आएगा। फिर बचा 132। अब फिर मान लो किसी को टेबल नहीं आया तो दिक्कत है, ठीक है, तो यहाँ तो सीधा तेरह नहीं में एक सौ सत्रह बन रहा था, तेरह और नौ कितना है, बाईस ही होता है, पता है। अब मान लो 132 का नहीं समझ में आ रहा है किसी को, तो 132 में देखो किसका डिवाइड जा सकता है, थोड़ा बड़ा नंबर ग्यारह का डिवाइड जा रहा है, देखो इसके अंदर एक प्राइम नंबर का सोचो हमेशा, तो ग्यारह कम ग्यारह, ठीक है, कितनी बार गुणा होगा, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, तो ग्यारह और बारह, इसको देख के समझ में आ गया ग्यारह और बारह तेईस, बात खत्म, ये हो गया। दोनों साइन क्या आएंगे भाई, माइनस माइनस के आएंगे। अब आपको समझ में आ रहा होगा ये जो माइनस तेरह है ये माइनस ग्यारह से क्या है, छोटा है, लेकिन ये माइनस नौ है ये माइनस ग्यारह से क्या है, बड़ा है। छोटा बड़ा दोनों नंबर दिख रहे हैं मुझे ऊपर, ठीक है, छोटे बड़े दोनों नंबर दिख रहे हैं, तो आंसर क्या होगा, कैन नॉट बी डिटरमाइंड। समझ गए बात, क्योंकि ये माइनस तेरह इस माइनस ग्यारह से भी छोटा है, माइनस बारह से भी छोटा है, लेकिन ये माइनस दो इन दोनों से ही बड़ा है, तो बड़ा छोटा दोनों साइन आ गए, तो यही करना था मुझे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा आप लोगों को। चलो आगे बढ़ते हैं फिर, ये क्वेश्चन हम कर ही चुके हैं, ठीक है, तो दोबारा रिपीट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। तो यहाँ पे बत्तीस का फैक्टर करना है बारह के हिसाब से, तो ये तो सबको ही पता होगा, आठ चौक बत्तीस होता है। जो साइन कन्वर्जन है सीख चुके हैं हम, दोनों जगह प्लस प्लस आएगा। ये नाइन्टी सिक्स है भाई, ठीक है, तो बीस के हिसाब से तो सबको पता है, बारह इंटू छियानवे, दोनों साइन क्या आएंगे, प्लस प्लस आएंगे। क्या दिख रहा है भाई, ये जो आठ है इस बारह से क्या है, छोटा है, ये आठ इस आठ से बराबर भी है, और ये चार इस बारह से भी छोटा है, आठ से भी छोटा, छोटे का साइन है, तो x less than equal to y. उम्मीद है समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट प्रश्न, चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखो इस क्वेश्चन में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, ध्यान रखिएगा। एक छोटी सी बात और बताता हूँ मैं आप लोगों को, अब ध्यान रखना है उसको एकदम से एग्जाम के अंदर। एक इक्वेशन बनती है ये a x square minus b x plus c is equal to zero. अभी तक तो आपको साइन याद भी हो गए होंगे, रट जाते हैं फिर ये साइन प्लस ईमानदार बेईमान भी नहीं करना होता है कुछ टाइम बाद में, plus b x plus c is equal to zero. अब ध्यान से देखिएगा, इसके अगर मैं साइन निकालता हूँ, तो ये माइनस चेंज होकर प्लस आ जाएगा, ये प्लस पीछे देखेगा, ईमानदार बैठा हुआ है तो ये खुद को एज इट इज रख लेगा। इसके देखिएगा ये प्लस चेंज होके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। ये प्लस पीछे देखेगा, बेईमान बैठा हुआ है तो खुद को चेंज करके माइनस कर लेगा। अब मुझे ये समझ में आ गई कि इक्वेशन कैसी भी हो, कुछ भी हो, ये प्लस की संख्या कितनी भी हो, इस माइनस वाली संख्या से तो ज़्यादा ही होगी, माइनस वाली संख्या से तो प्लस वाली संख्या ज़्यादा ही होगी, कम तो हो ही नहीं सकती है, कोई चांस ही नहीं है उस चीज़ का। इसलिए सीधी सीधी बात मुझे पता है कि ये जो प्लस वाला नंबर है ये माइनस वाले नंबर से बड़ा है। तो हमेशा ध्यान रखना है जिसमें ये माइनस प्लस का कॉम्बिनेशन हो उसके जो फैक्टर्स आते हैं वो हमेशा प्लस आते हैं, ये जिसके प्लस प्लस का कॉम्बिनेशन होता है उसके फैक्टर हमेशा माइनस आते हैं। तो ये वाले प्लस वाले फैक्टर हमेशा माइनस वाले फैक्टर से बड़े ही होंगे, फैक्टर वैक्टर कुछ निकालने की जरूरत नहीं है आप लोगों को। तो मैंने जैसे ही इसको देखा क्वेश्चन को तो मुझे पता लग गया इसके दोनों फैक्टर प्लस प्लस आएंगे, इसके दोनों फैक्टर माइनस माइनस आएंगे, तो एक्स के दोनों फैक्टर ही प्लस आएंगे, वाई के माइनस आएंगे। तो मुझे पता चल गया एक्स बड़ा होगा क्योंकि इसके दोनों फैक्टर प्लस आएंगे, इसके दोनों फैक्टर माइनस आएंगे, तो प्लस वाले फैक्टर वाई से बड़े होंगे। अब मैं एक छोटी सी बात बोलता हूँ, कई लोग बोलते हैं सर हमें ये प्लस माइनस, एक तो वो प्लस माइनस माइनस मैंने बताया मैं, जिसमें कांस्टेंट टर्म क्या होती है, माइनस होती है, तो यहाँ सी एन डी करते हैं हम लोग। एक मैंने ये बता दिया माइनस प्लस का कॉम्बिनेशन, प्लस प्लस का कॉम्बिनेशन, ठीक है। तो इसमें ये वाला ऊपर वाले को जो फैक्टर होंगे, जैसे मान लो ये एक्स का है और ये वाई का है, तो ये माइनस प्लस वाले के प्लस प्लस आएंगे फैक्टर, तो ये एक्स बड़ा हो जाएगा। सर हमें याद नहीं रहती ये चीज़, कई बार हम भूल जाते हैं और हम फैक्टर वेक्टर निकालने में टाइम खराब कर देते हैं। इसका एक सिंपल सा उपाय बताता हूँ मैं आप लोगों को। अगर किसी से नहीं हो रहा, वैसे तो सीधा ही ध्यान रखना है, देखो जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्टूडेंट होगा वो सीधा ध्यान रखेगा, लेकिन मान लो फिर भी नहीं समझ में आ रहा कि सर मैं तो भूल ही जाता हूँ एग्जाम के अंदर, तो एक हैबिट और बनाओ, एक हैबिट बनाओ कि हम कुछ नहीं लिखेंगे, सबसे पहले साइन कन्वर्जन लिखेंगे दोनों की, ये ऊपर वाली वैल्यू बाद में लिखेंगे। अगर आपने ये हैबिट बना ली उसके बाद करते जाओ भाई, हैबिट बना लो। तो मैंने इसके साइन कन्वर्जन में लिख दूंगा प्लस प्लस, इसके लिख दूंगा माइनस माइनस, अब तो याद आ जाएगा, अब तो इसको देख के याद आ जाएगा ये वाला बड़ा है, तभी कर दोगे। अगर ऐसा नहीं बैठता है कोई कॉम्बिनेशन, कोई बात नहीं, उसके बाद में कर लूंगा मैं कि मुझे बत्तीस के फैक्टर करने हैं, मुझे पंद्रह के फैक्टर करने हैं, तीस के फैक्टर करने हैं, मैं कर लूंगा, फिर उसके बाद में करूंगा ये फैक्टराइजेशन का काम, ठीक है। इससे मुझे एक फ़ायदा ये भी हो जाएगा, अगर कभी मेरा जो वो ऐसे आ गए factors plus minus plus minus, तब भी मुझे पता लग जाएगा कि इसमें सी एन डी है, तो भूलने के चांस खत्म हो जाएंगे। ये चांस, इस चीज़ का चांस बिल्कुल खत्म हो जाएगा कि एग्जाम में ट्रिक लग रही थी आपने नहीं लगाया, फैक्टर के चक्कर में उलझ गए, ये बात ही खत्म हो जाएगी फिर, अगर ये वाली हैबिट बना लेते थे। मैं, मैं, मैं तो जैसे करा रहा हूँ वैसे करूँगा, लेकिन जो स्पेशल स्टूडेंट जो भूल जाते हैं एग्जाम में लगाना, उनके लिए ये छोटी सी बात बताइए, बहुत काम की चीज़ है। तो यहाँ पे सीधा सीधा अपना आंसर आ गया x greater than y. Next question के ऊपर चलते हैं। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन में मुझे फैक्टर्स करने हैं। अगर आप ये क्वेश्चन भी कर रहे हो तो पहले साइन लिख लेना, अगर आप भूल जाते हो ट्रिक तो इसमें कोई ट्रिक नहीं लगेगी, तो साइन लिखने के बाद में क्वेश्चन आगे बढ़ा लेना। मैं तो जनरली वैसे करूँ जैसे करता हूँ। इक्कीस तिया क्या होता है, तिरसठ होता है, ठीक है।
चलो अब इसके दो के हिसाब से फैक्टर करने हैं, ठीक है। दो तो टूट के तिरसठ बन नहीं सकता, यहाँ माइनस से दो ऐसे ही नंबर आएंगे जिनको प्लस माइनस करने पर तिरसठ बनेंगे। अब किसी को दिक्कत आ रही है कि सर तिरसठ के कैसे फैक्टर करूँ, वैसे तो बहुत ही सिंपल, मतलब सात निम तिरसठ होता है, बहुत सिंपल सा फैक्टर है, लेकिन फिर भी दिक्कत आ रही है मान लो, तो आप कुछ मत किया करो, ये तो तीन तो था ही, इसको गुणा और इक्कीस को भी तोड़ लो तीन दो भागों में, तीन और सात, देखो फिर क्या है, ठीक है। ये नौ बन रहा है, ये सात है, सात तीन तिरसठ, तो नौ और सात दोनों को गुणा करने पे, तो इस तरीके से आप कर सकते हो। बाकी ये तो बहुत ही सिंपल सा फैक्टर था, ठीक है। नौ और सात, इसमें तीन का भाग लगेगा भाई, ठीक है। देखो पीछे जो क्वेश्चन थे उनमें एक्स स्क्वायर के कोई भी मल्टीपल नहीं थे, इसलिए यहाँ मल्टीपल था तो हमें यहाँ जरूरत ही नहीं पड़ी फैक्टर करने की। यहाँ देखो कोई मल्टीपल नहीं थे इसलिए डिवाइड नहीं हो रहा था, तो ये चीज़ भी कई बार हम क्या भूल जाते हैं। देखो यहाँ मैंने दो से डिवाइड किया था दोनों जगह पे, ठीक है। उसके बाद में अब देखो यहाँ पे अगर दोनों जगह पे सेम नंबर डिवाइड हो रहा है, अगर दोनों जगह सेम नंबर डिवाइड हो रहा है, तो अगर आप ये डिवाइड नहीं भी करते, अगर आप ये डिवाइड नहीं भी करते, सीधा देख लेते तो भी काम चल जाता। ये बात भी ध्यान रख लेना, ये इस क्वेश्चन में बताने भूल गया मैं। अगर दोनों नंबर सेम नंबर से डिवाइड हो रहे हैं, अगर दो दो से तो दो डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, अगर अलग अलग से होते हैं तो, तो करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो डिवाइड करना नहीं भूल जाइएगा, मतलब कहीं पर भी, ठीक है। तो जहाँ पे जो फैक्टर का मल्टीपल होता है वो डिवाइड होता ही होता है, तो यहाँ पे मैंने डिवाइड कर दिया। लेकिन क्या इस क्वेश्चन में मुझे डिवाइड करने की जरूरत है? नहीं जरूरत है, क्योंकि यहाँ भी तीन से डिवाइड होगा, यहाँ भी तीन से डिवाइड होगा, मुझे दिख रहा है तो मैं डिवाइड करूंगा ही नहीं। लेकिन अगर यहाँ दो से होता है, अलग अलग नंबर होते हैं तो डिवाइड करता मैं। तो अगर किसी को ये चीज़ समझ में नहीं आ रही तो डिवाइड कर ही लीजिएगा, गलत मत करिएगा क्वेश्चन, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, साइन कन्वर्जन करूँगा तो प्लस का हो जाएगा माइनस, माइनस अपने पीछे देखेगा बेईमान बैठा है तो खुद को क्या कर लेगा, प्लस कर लेगा। यहाँ देखते हैं भाई अट्ठाईस तिया क्या हो जाएगा आप लोगों का चौरासी, ठीक है। और उन्नीस के हिसाब से क्या हो जाएगा, बारह संते चौरासी होता है, बारह और सात फैक्टर हो जाएंगे। तीन का भाग नहीं दूंगा क्योंकि मैंने ऊपर भी नहीं दिया, बस मैं फैक्टर करूंगा। माइनस इन दोनों के क्या आएंगे, प्लस प्लस ही आएंगे ये तो, ठीक है। माइनस चेंज होकर प्लस बन गया, प्लस ने पीछे देखा ईमानदार बैठा हुआ है, तो ये बार बार चीज़ें रिपीट नहीं करूंगा। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पर और यहाँ पे तीन का डिवाइड लगना चाहिए था, लेकिन मैंने नहीं लगाया। क्यों नहीं लगा? क्योंकि दोनों जगह सेम ही डिवाइड हो रहा है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा कंपेरिजन के अंदर, इसलिए। तो अब देखो ये माइनस जो नौ है वो प्लस बारह से क्या है, छोटा है, माइनस नौ प्लस सात से भी छोटा है। ये जो प्लस सात है इस प्लस बारह से क्या है, छोटा है, और प्लस सात प्लस सात के बराबर भी है, तो एक्स छोटा और बराबर है, समझ गए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, देखिएगा भाई फटाफट, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा फैक्टर यहाँ पे दिया गया है, RRB PO में क्वेश्चन आया हुआ है। तो एक दो क्वेश्चन बहुत ही सिंपल आते हैं। यहाँ पे क्या फैक्टर करोगे आप, चार के फैक्टर करने चार के हिसाब से, तो दो और दो ही होंगे, और क्या हो जाएगा, दोनों ही माइनस आएंगे, ठीक है। साइन भी कुछ नहीं है। नीचे देखा तो यहाँ पे दो के फैक्टर करने हैं, किसके हिसाब से, तीन के हिसाब से, तो दो और एक ही होंगे, और क्या होगा, दोनों ही माइनस में आएगा नंबर, ठीक है। तो देखो जोड़ने पे तीन आ रहा है, दोनों फैक्टर को जोड़ने पे चार आ रहा है, मल्टीप्लाई करने पे चार और गुणा करने पे दो आ रहा है, बस सिंपल सा लॉजिक, ठीक है। अब देख लो आप, डिवाइड किसी का करना नहीं है, माइनस दो माइनस दो की क्या है, बराबर है, ये माइनस दो भी माइनस दो के बराबर है, दोनों सेम ही फैक्टर आ गए। ये जो माइनस एक है इस माइनस दो से क्या है, बड़ा है, इस माइनस दो से भी बड़ा ही होगा, माइनस दो है, तो वाई बड़ा और बराबर है, तो वाई बड़ा और बराबर है, ठीक है, या फिर एक्स छोटा और बराबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, बहुत ही सिंपल सा लॉजिक है। इस क्वेश्चन को देख के अब कुछ लोग फैक्टर सोचने लग गए होंगे, तो वो सारे बेवकूफ़ हैं, इसलिए मतलब ऐसे नहीं बोल रहा हूँ मैं, कोई बुरा नहीं मानेगा, बेवकूफ़ का मतलब एग्जाम में बेवकूफ़ी करने जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे मुझे बताने के बाद में देख रहा है कांस्टेंट टर्म क्या है, माइनस है। अगर कांस्टेंट टर्म माइनस हो तो मैं तो वो ऑप्शन करके निकल जाऊंगा, मुझे कोई मतलब नहीं है दुनियादारी से, अपने को एक नंबर चाहिए बस, तो वो ऐसे ही मिल जाएगा करते ही, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़े क्वेश्चन में, इसके फैक्टर करने पड़ेंगे। देखो चार और तीन बारह, सात के हिसाब से वही चार और तीन होंगे। अब देखो यहाँ मुझे तीन से डिवाइड करना पड़ेगा क्योंकि अलग अलग नंबर है, तो तीन से डिवाइड करूंगा मैं, ठीक है ना। फैक्टर क्या होंगे, प्लस प्लस होंगे, ठीक है। यहाँ दस दूनी बीस, बीस के फैक्टर किसके हिसाब से होंगे, नौ के हिसाब से, तो पाँच चौक बीस, दो का डिवाइड लगेगा, दोनों जो साइन आएंगे वो प्लस प्लस के आएंगे, जैसे मैंने सिखाया हुआ है उसी तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पे देखो वैल्यू का कंपैरिजन करना बड़ा ध्यान से सीख लीजिएगा। ये वन पॉइंट थ्री थ्री के आसपास आएगा, पॉइंट में कर लिया करो, ये वन आएगा, ये टू पॉइंट फाइव आएगा, ये टू आएगा, बस वो करना है। ये वन पॉइंट थ्री थ्री इस टू पॉइंट फाइव से भी छोटा है, इस टू से भी छोटा है, ये वन टू पॉइंट फाइव से भी छोटा है, टू से भी छोटा है, तो क्या हो जाएगा, एक्स लेस देन वाई हो जाएगा। अब देखो ये एक एक करके कंपैरिजन तो मैं सिखा रहा हूँ ताकि गलती ना करो, वैसे तो देखने से पता लग रहा है ये वन पॉइंट थ्री थ्री, ये वन, ये दो पॉइंट पाँच, दो, तो सीधा पता है कि ये ऊपर वाला छोटा है नंबर है, तो एक्स छोटा है, सिंपल। आगे बढ़ जाते हैं, ध्यान से देखिएगा भाई इस क्वेश्चन को। सत्तर, ठीक है, तो सत्तर के हिसाब से फैक्टर करने हैं उन्नीस के, ठीक है, तो कितने हो जाएंगे, चौदह पंजू सत्तर, फोर्टीन और फाइव, सात का इसमें मुझे डिवाइड लगाना पड़ेगा। फैक्टर दोनों कितने कौन से आएंगे, प्लस और प्लस आएंगे, तो ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि फैक्टर सब मैं एक साइन क्या बताऊं बार बार में कि माइनस को चेंज करके प्लस कर दिया, प्लस ने पीछे देखा ईमानदार है, खुद एज it is रख लिया, ये तो आपको पता ही है, आप खुद कर सकते हो। आठ तीन चौबीस, ठीक है, दो के हिसाब से फैक्टर करने हैं तो कितना हो जाएगा, छः चौक चौबीस हो जाएगा, आठ का इसमें लगेगा भाग। दोनों फैक्टर्स क्या आएंगे, ये प्लस चेंज होकर यहाँ माइनस आ जाएगा, माइनस पीछे देखेगा बेईमान है, बेईमान बैठा है तो खुद को बदल के प्लस चार कर लेगा, तो ये तो क्या एक बटा दो बनेगा, तो पॉइंट पाँच बन जाएगा प्लस का, और ये कितना बनेगा, ये जीरो पॉइंट समथिंग बनेगा, माइनस जीरो पॉइंट समथिंग, एक से छोटा आएगा ना, तो एग्जैक्ट वैल्यू निकालने की जरूरत नहीं है, कभी मत निकालना एग्जैक्ट वैल्यू, ठीक है ना, एग्जैक्ट वैल्यू अगर जरूरत पड़ेगी तो ही निकालेंगे। यहाँ क्या आएगा, ये प्लस का दो आ जाएगा और ये जीरो पॉइंट समथिंग आएगा, प्लस में। अब कंपेयर कर लो, ये प्लस दो इस माइनस से तो छोटा ही बड़ा ही होगा, ये प्लस दो इस पॉइंट फाइव जो प्लस की वैल्यू इससे ही बड़ा होगा, ये पॉइंट के अंदर जो भी वैल्यू है प्लस के अंदर इस माइनस वाली वैल्यू से तो बड़ी ही होगी, तो बड़ी तो है ही, लेकिन ये पॉइंट वाली जो वैल्यू है ये इस पॉइंट फाइव से बड़ी होगी या छोटी होगी ये मुझे नहीं पता अभी, इसलिए इसको मैं एग्जैक्ट निकालूंगा, ठीक है। इसको एग्जैक्ट निकालूंगा तो ये क्या बनेगा, पॉइंट ये फाइव जीरो सात सात छः सात सात ही उनचास, तो ये पॉइंट सात के समथिंग बनेगा, ठीक है। तो अब मुझे पता चल गया कि ये जो पॉइंट सात है ये प्लस की वैल्यू ये पॉइंट पाँच से क्या होगी, बड़ी ही होगी। तब मैंने निकाला है, उसकी मुझे जरूरत नहीं पड़ी, तो उस हिसाब से जरूरत पड़ती है तो ही निकालूंगा मैं, नहीं तो नहीं निकालूंगा मैं, ठीक है। तो ये पॉइंट पाँच से पॉइंट सात ही बड़ा है, तो एक्स बेसिकली बड़ा हो गया वाई से। तो ऐसे फालतू के कैलकुलेशन में भी टाइम खराब नहीं करना एग्जाम के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। देखो भाई इस क्वेश्चन में देखो एक तो बड़े बड़े फैक्टर्स दिख रहे हैं, ठीक है, और ऊपर से अगर एग्जाम में करने बैठेगा तो बहुत टाइम भी खराब हो जाएगा। एक समझदार स्टूडेंट होगा वो मुझे बोलेगा सर इस वाली क्वेश्चन के तो दोनों फैक्टर ही प्लस प्लस आएंगे, इस वाली के दोनों फैक्टर ही माइनस माइनस आएंगे, तो x प्लस होगा y माइनस होगा, तो x बड़ा होगा y से, बात खत्म वहीं पे। अगर आप भूल रहे हो बार बार में ट्रिक लगाना तो पहले साइन निकालने की आदत डाल लो, जैसे मैं करा रहा हूँ वैसे मत करो, पहले साइन निकालो, पहले वो ऐसे तीर बनाओ, पहले साइन लिखो दोनों क्वेश्चंस के, उसके बाद क्वेश्चन करो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर आ जाते हैं। इसका देखो हमें करना पड़ेगा चालीस के फैक्टर करने तेरह के हिसाब से, तो कितना हो जाएगा आठ पंजे चालीस हो जाएगा, दोनों क्या आएंगे प्लस के अंदर आएंगे। इधर पंद्रह दूनी तीस के फैक्टर करने हैं मुझे, कितने होंगे छः पंजे तीस होता है, ठीक है, छः पंजे तीस, छः माइनस पाँच एक होता है, छः पंजे तीस, इसमें दो का भाग देना पड़ेगा देखो, ठीक है। क्या आएंगे साइन, ये माइनस हो जाएगा प्लस, माइनस पीछे देखेगा कि भाई साहब ईमानदार बैठा हुआ है, तो माइनस एज it is रख लेगा खुद को, तो तीन और माइनस दो पॉइंट पाँच, कंपेरिजन कर लो, ये आठ और पाँच इस तीन से भी बड़े, इस माइनस दो पॉइंट पाँच से भी बड़े, दिख रहा है साफ साफ, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, तो एक्स बड़ा है वाई से, समझ रहे हो बात को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। चलो भाई अब ये स्क्वायर वाला भी कई बार आ जाता है क्वेश्चन, तो इसको अच्छे से समझ लीजिएगा। पहले इसको समझते हैं, बीस के फैक्टर करने हैं हमें नौ के हिसाब से, तो क्या हो जाएगा पाँच और चार दोनों क्या हो जाएंगे माइनस के अंदर, यही होगा। अब देखो जब भी ये वाई स्क्वायर इस तरीके से दिया होता है तो y की वैल्यू कई लोगों को लगता है चार आ जाएगी, लेकिन y की वैल्यू प्लस चार भी आएगी माइनस चार भी आएगी, ध्यान रखिएगा जब भी करते हैं। लेकिन अगर इसी वाई स्क्वायर बराबर सोलह की जगह ये लिखा होता y is equal to under root sixteen, तब y की वैल्यू सिर्फ और सिर्फ मैं प्लस चार ही मानता, माइनस चार नहीं मानता।
ये याद कर लो, रट लो, इसको समझने की सिंपल सी इक्वेशन ये होती है कि भाई क्यों होता है ऐसा। ये वाई स्क्वायर है यानी कि स्क्वायर यानी कि ये quadratic equation है, तो quadratic equation के हमेशा दो सॉल्यूशंस आते हैं, प्लस चार माइनस चार। ये अंडर रूट है, ठीक है, ये लीनियर इक्वेशन है तो इसका एक ही सॉल्यूशन आएगा, प्लस का चार आएगा, क्योंकि अंडर रूट की वैल्यू हमेशा प्लस होती है। तो आप बोलोगे सर फिर यार ये मतलब y square is equal to भी तो वाई स्क्वायर में स्क्वायर हटाएंगे तब अंडर रूट सोलह ही तो आएगा। Logically this is wrong. Y square का जब मैं अंडर रूट हटाऊंगा तब कभी भी प्लस अंडर रूट सोलह नहीं आता, प्लस माइनस अंडर रूट सोलह आता है। इस अंडर रूट सोलह की वैल्यू तो चार ही होगी प्लस में, लेकिन स्क्वायर हटाने की वजह से प्लस माइनस आया है। अब ये लॉजिक आपको समझने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपको क्या करना है एग्जाम के अंदर जाके आपको तो मार्क्स चाहिए, ठीक है। तो वैसे मैंने बता दिया है, तो यहाँ पे प्लस माइनस चार आएगी। लेकिन मान लो कभी आप लोगों को क्यूब भी दे देता है, कई बार वाई क्यूब दे दिया मान लो सिक्सटी फोर, ठीक है, और वाई क्यूब कभी दे दिया माइनस सिक्सटी फोर। तो क्यूब जब होता है, जब ओड में पावर होती है तो जो साइन होता है वही आता है। तो y की वैल्यू यहाँ चार आएगी, यहाँ y की वैल्यू माइनस चार आएगी, कोई डबल डबल वैल्यू नहीं आएगी। अब आप बोलोगे सर ये तो क्यूब इक्वेशन है, तीन सॉल्यूशन होने चाहिए, इसके तीनों सॉल्यूशन ही चार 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 आते हैं और इसके तीनों सॉल्यूशन माइनस चार माइनस चार माइनस चार आते हैं। अब इसके ज़्यादा डीप जाने की जरूरत नहीं है, बस इतना ध्यान रखना क्यूब आएगा तो प्लस अगर दिया होगा तो प्लस, माइनस दिया होगा तो माइनस। ऐसे ही क्यूब में उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर आपको क्यूब रूट दिया होगा, पावर में एक बटा तीन लगा दिया, फिर ऐसे करके क्यूब रूट दे दे तो भी वही है करना है, ठीक है। पावर इधर आए या किधर भी आए कोई मतलब नहीं है। अगर क्यूब रूट दे दे माइनस चौंसठ का, क्यूब यहाँ तीन का मतलब क्यूब रूट है, ठीक है, तो भी माइनस चार आएगा आंसर। तो ये क्यूब का ध्यान रख लीजिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन में नहीं है, अगर आ जाता है तो कर दीजिएगा उसको। तो यहाँ पे मुझे सिंपल सी बात पता चल गई कि y की वैल्यू प्लस चार माइनस चार दोनों आ गई। अब मुझे पता है ये जो माइनस पाँच है इस प्लस चार से क्या है, छोटा है, और ये माइनस चार भी इस प्लस चार से छोटा है। ये माइनस पाँच इस माइनस चार से भी छोटा है और माइनस चार माइनस चार के बराबर है, यानी कि x छोटा और बराबर हो जाएगा y के। समझ गए इस बात को भाई साहब, ठीक है। ये तो माइनस पाँच प्लस चार से भी छोटा है, माइनस चार से भी छोटा है, माइनस चार माइनस चार के बराबर है, सिंपल लॉजिक, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो कई बार एग्जाम में लीनियर इक्वेशंस भी आ जाती है, ऐसी इक्वेशन आ जाती है, इसका क्या करें, इसकी कोई शॉर्ट ट्रिक वॉर्ट ट्रिक नहीं होती, सिंपल सा लॉजिक होता है, इसको एग्जाम में ऐसे देख के सोल्व करना होता है। अब आप इसमें क्या करो, या तो x को बराबर कर लो या y को बराबर कर लो, दोनों में से एक इक्वेशन और सीधा पेपर पे क्या, ये तो आपके स्क्रीन पे आएगा, अब आपको पेपर पे क्या लिखना है मैं बताता हूँ। एग्जाम में जो आपकी रफ शीट होगी उस पर क्या लिखेंगे, या तो x को बराबर करो दोनों जगह, नहीं यहाँ टू एक्स है तो यहाँ भी टू एक्स करो, यहाँ थ्री वाई है तो यहाँ भी थ्री वाई करो, गुणा करके। अब देखो सिंपल सी बात है, मैं x को ही करूंगा यहाँ पे, क्योंकि मेरे को छोटा नंबर मल्टीप्लाई करूंगा तो नंबर छोटे बनेंगे तो कैलकुलेशन थोड़ी सी फास्ट हो सकती है, तीन से करूंगा थोड़े नंबर बड़े बनेंगे, तो इसलिए मैं x से ही करूंगा, ठीक है। तो दो से मल्टीप्लाई किया तो ऊपर वाली इक्वेशन को दो से मल्टीप्लाई करूंगा तो two x plus six y is equal to sixteen, ये मेरे को मेरे पेपर पे लिखना है एग्जाम हॉल के अंदर। फिर नीचे लिखना है Two x plus y is equal to six, नीचे वाली इक्वेशन सेम करना है। फिर आपको क्या करना है, नीचे वाली इक्वेशन ऐसे माइनस कर देनी है, टू एक्स से टू एक्स कट जाएगा, सिक्स एक्स में से वाई जाएगा तो फाइव वाई बचेगा, इधर सोलह में से जाएगा दस बचेगा, तो वाई की वैल्यू आपकी आ जाएगी दो। वाई की वैल्यू कहीं भी दो एज्यूम कर लो आप लोग, जैसे वाई की वैल्यू मैंने यहाँ दो एज्यूम कर ली तो ये प्लस दो आएगा, उधर जाएगा तो ये कितना बनेगा, चार बनेगा, two x is equal to four, तो एक्स की वैल्यू दो का भाग दे दो तो एक्स बराबर कितना हो जाएंगे, दो हो जाएगा। तो एक्स और वाई दोनों की वैल्यू दो आई, ये कॉन्फिडेंस है कि दोनों की वैल्यू दो दो आ रही है, ठीक है, तो एक्स बराबर वाई हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए ही हो जा हो जाएगा इसके अंदर, ठीक है, समझ रहे हो इस बात को। या फिर आप जैसे वाई की वैल्यू यहाँ भी रख सकते हो, वाई यहाँ रखूंगा तो कितना आएगा, छः आ जाएगा, तो छः इधर आके आठ में से माइनस होगा तो दो बचेगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो आ जाएगी। ऐसे ही वाई की वैल्यू अपने पास दो आ चुकी है। तो लीनियर इक्वेशन होगी तो ऐसे करना है, उसमें एक्स वाई की वैल्यू कोई भी आ सकती है, कंपेयर आप कर लोगे, तो इसी तरीके से करना है, ठीक है। ये किसी एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन नहीं था, क्योंकि मैंने जो क्वेश्चन के सेट उठाए उसमें लीनियर इक्वेशन थी नहीं, लेकिन बहुत बार एग्जाम में आती है, इसलिए मैंने लास्ट में क्वेश्चन इसका डाल दिया मेरी तरफ से ही कि मैं समझा दूँ आप लोगों को, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ठीक है, अंडर रूट वाली ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ जाती है। अब कई स्टूडेंट ये एग्जाम में क्वेश्चन आ गया, ठीक है, अब ये देखो एग्जाम में आया हुआ नहीं है, जनरली ऐसे क्वेश्चन कम आते हैं, लेकिन आजकल कई बार आ रहे हैं, इसलिए मैं ये क्वेश्चन भी अंडर रूट वाला भी करा देता हूँ। ऐसे देखेंगे स्टूडेंट इसको, यार ये कैसे करूँ मैं, तो बड़ा डिफिकल्ट सा क्वेश्चन हो गया और इसमें टाइम खराब कर देंगे। मैं क्या बोलता हूँ, सबसे पहली चीज़ तो मैंने आपको ये सिखाई है कि कांस्टेंट टर्म क्या है भाई। एक तो इसमें थोड़ा सा एक चेंज कर लो, ये ये अंडर रूट सिर्फ यहाँ तक है, एक्स के ऊपर नहीं है, वाई के ऊपर नहीं है, ठीक है, ये अंडर रूट सिर्फ यहाँ तक है, समझ गए इस बात को। चलो अब मैंने सबसे, तभी तो एक quadratic equation बनेगी, नहीं तो quadratic equation कहाँ बनी, वो तो अंडर रूट एक्स के अंदर चला गया, तो अंडर रूट के बाहर है भाई एक्स, ये भाई ये कोई मिस टाइप हो गया, ठीक है। अब देखेंगे भाई, मैं सबसे पहले तो ये बोलूँगा कांस्टेंट टर्म माइनस है दोनों के दोनों। जब कांस्टेंट टर्म माइनस होती है तो मेरा तो आंसर यही होता है, तो मैं क्यों सोल्व करूँ अंडर रूट, पहली बात तो ये हो गई, ठीक है। तो इस तरीके से अगर कभी हो जाता है तो सी एन डी भी आंसर हो सकता है कभी कभी, लेकिन मान लो ऐसा नहीं हो रहा हो एक क्वेश्चन में, कोई इक्वेशन ऐसी फंस गई आप लोगों की जिसमें आपको फैक्टर करने ही पड़ गए, फैक्टर क्या करने करने ही पड़ गए फैक्टर, तब क्या करेंगे, तो वो मैं बता देता हूँ कि इनके फैक्टर्स निकलते कैसे हैं। इस क्वेश्चन में जरूरत नहीं है फैक्टर निकालने की, लेकिन मैं बता देता हूँ कि फैक्टर करने पड़ गए, जैसे पहली वाली क्वेश्चन के फैक्टर करने पड़ गए तो कैसे करेंगे आप लोग। तो इसमें देखो सबसे पहले चौदह को नब्बे से मल्टीप्लाई ये सब मत करना भाई, अंडर रूट की प्रॉब्लम है, अंडर रूट भगा दो। तो जिसके आपको फैक्टर करने होते हैं, जैसे यहाँ पे मुझे नब्बे मल्टीप्लाई बाई फोर्टीन के फैक्टर करने हैं, इसी के तो फैक्टर करने होते हैं, एक्स स्क्वायर के टर्म कांस्टेंट टर्म। अब आप क्या करो, इस अंडर रूट को यहाँ से क्रॉस मार दो इसे अपने दिमाग से कि यहाँ पे है ही नहीं साला अंडर रूट, ठीक है, है ही नहीं है। अब इसको हटाने के लिए ऐसे तो हटेगा नहीं, तो आप एक जुगाड़ बनाया हुआ है मेथोडोलॉजी से, उससे ये चीज़ बैठ जाती है तो आसान लग जाता है थोड़ा सा स्टूडेंट को समझने के, तभी बता रहा हूँ। अंडर रूट के अंदर वाला जो नंबर है ना, इसका इस जिसमें फैक्टर करना होता है उसमें डिवाइड कर दो।
पंद्रह छः का नब्बे, ठीक है, तो चौदह छः का चौरासी, तो ये बचा चौरासी। अब आपको चौरासी के फैक्टर करने हैं, किसके हिसाब से, पाँच के हिसाब से। पाँच के हिसाब से चौरासी के फैक्टर कितने होंगे, बारह संती चौरासी, सेम वही कॉन्सेप्ट है। अब जो अंडररूट पंद्रह वहां से भगाया था ना, यहाँ लगा दो और डिवाइड में आपको फोर्टीन करना ही है, ठीक है। साइन क्या आएगा, ये माइनस चेंज होकर यहाँ पे प्लस आ जाएगा, ये माइनस अपने पीछे देखेगा कि ईमानदार है तो ये एज इट इज खुद को माइनस रख लेगा, तो प्लस और माइनस आ गया, ठीक है। ऐसे ही इसके फैक्टर कर लेंगे। यहाँ देखो फैक्टर करने की जरूरत नहीं है, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि अगर कहीं फंस जाओ फैक्टर करने ही पड़ जाए, ये जुगाड़ ना बैठे, यहाँ पे प्लस आ जाएगा, फिर फिर क्या करोगे, फिर तो माइनस वाला लॉजिक नहीं लगेगा, ठीक है। अगर कहीं पे इक्वेशन ऐसी बन के आ गई तब मैं बता रहा हूँ, जैसे इसका और बता देता हूँ। यहाँ पे मुझे फैक्टर किसके करने हैं, six multiply by twenty one, तो उसमें ट्वेंटी वन का भाग दे दूंगा अंडर रूट ये गायब करने के लिए। तो मुझे फाइनली मल्टीप्लाई किसका करना है, सिक्स का ही करना है। मुझे फैक्टर करने थे six multiply by twenty one के, ट्वेंटी वन का इसमें डिवाइड कर दूंगा तो छः ही बचेगा। छः के फैक्टर मैं पाँच के हिसाब से करूँगा। अब देखो यहाँ पे भी एक चक्कर है, छः के फैक्टर पाँच के हिसाब से तीन और दो भी हो सकते हैं, छः के फैक्टर पाँच के हिसाब से छः और एक भी हो सकते हैं। जोड़ूंगा तो पाँच आएगा, माइनस करूंगा तो एक आएगा। तो यहाँ कौन सा करूँगा, क्लास के शुरू में बताया था, अगर यहाँ माइनस होता है तो दोनों को माइनस करने पे ये आना चाहिए, तो ये वाला फैक्टर नहीं होगा, ये वाला होगा। अगर यहाँ प्लस होता तो इधर वाला होता। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गई होगी। फिर लास्ट में क्या करना है, अंडर रूट ट्वेंटी वन को लगा दो यहाँ पे, ये वन ही था भाई, कुछ और हुआ ही नहीं, ठीक है। छः का डिवाइड कर दो इसमें, ठीक है। फैक्टर्स कर दीजिएगा, प्लस माइनस ही आना है आप लोगों का। यहाँ से देखो क्या आएगा, ये प्लस ये चेंज हो गया माइनस हो जाएगा, ये माइनस चेंज हो गया प्लस हो जाएगा। अब इनको कंपेयर कैसे करेंगे, दिक्कत वो है, ठीक है। तो देखो आज की क्लास वैसे भी काफ़ी लंबी होगी, कंपेयर कैसे करना है इनको, इसके लिए मैं बताता हूँ आप क्या करेंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में आपको एक अंडररूट, मैंने एक पूरा अंडररूट की quadratic equation मैंने पूरी एक अलग ही वीडियो में पढ़ाई हुई है, पूरा अंडररूट का कॉन्सेप्ट उसमें पढ़ाया हुआ है, ठीक है। उस वीडियो को जाके देख लीजिएगा। दो वीडियो दूंगा और एक वीडियो के लास्ट में भी पूरा मैंने अंडररूट सिखाया हुआ है, तो वो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ आपको कंपेरिजन करना ही बताया मैंने कैसे करता, पूरा अंडररूट का पूरा डिटेल में पढ़ाया कि कैसे भी क्वेश्चन ट्विस्ट हो जाए अंडररूट का अपन कैसे करेंगे। तो ये आगे की चीज़ वहाँ सीखेंगे आप। क्वेश्चन में फैक्टराइजेशन कैसे करते हैं वो मैंने सिखाई दिया है आप लोगों को, वैल्यू का आप वहाँ से सीख लीजिएगा, ठीक है भाई। इसके आगे के जो तीन क्वेश्चन है वो बेसिक वाले क्वेश्चन ही हैं जो नॉर्मली एग्जाम में आते हैं। तो ये मैं होमवर्क दे रहा हूँ, तीन या चार क्वेश्चन, स्क्रीनशॉट लेके आप लोग कमेंट करेंगे आंसर्स का। पहला क्वेश्चन हो गया, ठीक है, दूसरा क्वेश्चन हो गया, लिख देता हूँ मैं यहाँ पे होमवर्क के लिए पहला क्वेश्चन, ये दूसरा क्वेश्चन, स्क्रीनशॉट ले लेना भाई सारे लोग, सोल्व सभी लोग करेंगे, ठीक है। इसके बाद हो जाएगा ये तीसरा क्वेश्चन, ये चौथा क्वेश्चन, ठीक है। अब इनके आंसर कैसे करेंगे, जैसे पहले क्वेश्चन का आंसर आया ए, दूसरे का डी, तीसरे का सी और चौथे का मान लो ई, ऐसे कुछ भी आंसर आ गया। तो आप ऐसे सीक्वेंस में कर देंगे तो हम समझ जाएंगे कि पहले क्वेश्चन का आपने क्या किया, दूसरे क्वेश्चन का आंसर क्या है। जैसे किसी का आ गया, पहले का बी आ गया, दूसरे का ए आ गया, फिर डी आ गया, फिर सी आ गया, तो ऐसे कर देंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक जो भी आपके आंसर आएंगे उसको इस तरह से सीक्वेंस में लिख के कमेंट कर दीजिएगा बस आप लोग, ठीक है। और सभी लोग सॉल्व करिएगा, एक कॉन्फिडेंस आता है जब एग्जाम के लेवल के क्वेश्चन हम लोग करते हैं। उम्मीद करता हूँ quadratic equation के पांच क्वेश्चन आप दो मिनट में अब आगे से हर एग्जाम के अंदर अटेम्प्ट कर पाएंगे। बहुत अच्छे तरीके से मैंने समझा दिया इसको, और प्रीवियस ईयर के एग्जाम लेवल के क्वेश्चन भी मैंने हर टाइप की जो ट्रिक व्रिक लग सकती थी सब यहाँ पे बता दिए, कुछ भी यहाँ पे छोड़ा नहीं है, ठीक है। अगर आपको रिवीजन के टाइम पे इन क्लास के नोट्स चाहिएंगे तो इन क्लास के notes as it is download करने के लिए आपके आपको नोट नहीं करने पड़े, तो आप सिंपली जाके हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए टेलीग्राम में जाके सर्च बार में आपको लिखना पड़ेगा Anshul sir, at the rate Anshul sir. जैसे ही लिखेंगे तो एक ग्रुप आ जाएगा जिसका नाम होगा Bankers Point group of champions, उसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। उसमें हज़ारों पैंतीस चालीस हज़ार लोगों ने पहले ज्वाइन कर रखा है, तो आप भी उसमें ज्वाइन हो जाइए। जैसे ही वीडियो का लिंक आएगा, क्लास का लिंक आएगा, उसके साथ ही पीडीएफ भी आ जाएगी आपकी, एज it is answers वगैरह सब कुछ लिखी हुई। तो उससे क्या होगा, आपको मदद मिल जाएगी रिवीजन के टाइम पे। बाकी उम्मीद करता हूँ कि आपको हेल्प मिल रही होगी इन सारे क्लासेस से, और जो भी आपके सुझाव हैं और जो भी इन टॉपिक्स में अगर और कोई भी समस्या आपको आ रही है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं कोशिश करूँगा कि आपको उसका भी कोई सोल्यूशन दे पाऊँ। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।